कि आप आप से सस्ता ट्राइटर जवाया दें चुंबक की तरह कचरे को खींच लेते हैं कि फूर के बड़े दिनों बाद निकला है याँ सब्सक्राइब के यूट्यूब चैनल में और हाजिर हम एक और वीडियो के साथ और अभी हम जो रिव्यू कर रहें फुल रिव्यू इंडो फार्म का पैंसेट एच्प यानिकि पैंट एच्पी 65 होस पावर का जो यह ट्रैक्टर है और ट्रैक्टर का जो नाम है वह है तीज यह 665 और इस प्रैक्टर के अंदर क्या है क्निया अगर फिसका प्राइस होनोग lucy खुम फित फाइसथ होस्ति हमारा merave ale लोगो लगा हुए लिखा हुए तो बंपर जो है वह पीछे वाले ट्रेक्टर जो मैंने इससे पहले वीडियो बनाई थी वह आप देख सकते हो जाके और वह था आगे ट्रेक्टर की ट्रेक्टर का जो है आगे देख सकते हो बंपर दिया के इंडो फारम लिखा हुआ है लाइटे जो है नॉर्मल यहने की बलो वाली लाइटे दीगी है और यहां पर अगर मैं इसके बात करूं यहीं से आप उपन कर सकते हो यहां से और यह वाला बटन यहां से दोस्तों दुबाना और यह अपने आप उठ जाता है इसके अंदर तो यहां पर आप देख सकते हो कि आगे जो बैटरी काफी बड़ी दीगी है ड्राइएर फिल्टर दिया गया दोस्तों कूलेंट का जो बॉक्स आप लग दिया गया शोकर दिया गया यहां पर आ अपने अब उठाके रखता है लाइटों की वायर आ रही है यहां पर आगे लाइटों की साथ होती है कलर बड़ा प्यारा अट्रेक्टर का यार ग्रीन कलर रेजिरीटर है और थोड़ी बहुत चलो पैंसर टैच पीतना बड़ा ट्रेक्टर है तो आगे इसके जाली देनी चाहिए सेफ्टी चाली ताकि इसका जो रेजिरीटर ज्यादा खराब ना हो तो चलो थोड़ा बहुत कोई ना कोई कंपनी जो है मिसिंग करी देती कुछ चीजे और यहां पर देख सकते हैं दोस्तों अल्टिनेटर दिया गया है ड्यूल पंप दिया गया और यह अपने ब जानी कि जिस से अपने के फिल्टर की जो लाइफ है वो बढ़ जाती है लॉंग टाइम जो फिल्टर की लाइफ हो जाती है यहां पर कुछ साफदानिया लिखी हुए दू नोट आवर टाइट एं तो यह पढ़ने का अपने काम का शाहिद नहीं है और पहले 50 गंटे के बा सकते हो पावर स्टेरिंग ड्रेक्टर दोस्तों टायर काफी मतलब हैवी टायर दिए गया अगर फ्रंट टायर की मैं बात करूं तो अपोलो के टायर है और वैसे टायर आते हैं अभी यह करें कि मार्फ के टायर की जो शौटेज चल रही है तो इसलिए इसके अंदर अपोल मतकार के ओपर भी जो है अपने बढ़िया गदे वाली सीटे दीगी है अड्यस्टेबल जो है ड्राइविंग सीट जो अड्यस्टेबल दीगी है और एकितम फ्लैट अगे पिछ उती है मतलब कुछ ट्रेक्टर मतलब है सीट उपर की तरफ चली जाती है तो वह वाला दूसरी तरफ की बात करूं बोश माइको का पंप जो सब इत्रों के अंदर होता है और मैं एक चीज़ आपको वीडियो के अंदर बताना बोल गया सबसे पहले कि चार स्लेंडर ट्रेक्टर है यह चार स्लेंडर और अगर अपने इसके इंजनेरेटर की बात करें तो वह है 200 p.m. और वाटर प्लेटर बिया है यह तो यहां पर बात करता है तो अब मैं अपने बाद करता हो दोस्तों आँगे जाकर पावस् कि मैंने अपके बता दिया है करकी जो है काफी उँचाई होने के कारण एब पैडल दिया गया उपर चड़ने के लिए यहां से या पैर रखके मज़ः सकते हो donc please ज्यादा उचाई गितने हिसकी उनचाई है वो मैं देखता ओं मेरेको पता चला तो में आपके बताता हूं बागी चीज़े में आपको बताता हूं इसके इंदर ड्यूल क्लच आता है जैसे क्लच बड़ा सौफ्ट एयार इसका ठीक है और यह आगए अपने पास इसको बंद करने का जो है पावर आफ करने का जो बटन यहां पर दिया गया है बट यह ट्रेक्टरो रिवर्स पीडीओ और चैनल को सब्सक्राइब करें बीच में पिर नियागा और अच्छे वीडियो पाते रहें तो अभी एंडिकेटर देख सकतो यहां पर अपको सभी ट्रेक्टरों कंदर हैं जो है इसा आधा है तो अभी मैं बात करता हूं अपने के अंदर ट्रांस्मीशन की ट्रांस्मिशन टाइब दोस्त इसके अंदर जो आता है आट फारवड और दो रिवर्स गेर टाइब आते है इसके के इस ट्राईटर याप देख सकते हो कि कच्छुआ और खरगोश कि दोनों डॉड लगा रहे हैं करगोश मतलब कि high Speed और कच्छुई है, मतलब कि low Speed में च exposyen उ सकते हों और फीध में शो का वहाँ पलने डिया तो आज बोच पने पास बर्च कि बास करूँ तो यहां पर आपक्सक्सक्राइग तो यहां पे लानी चाहिए चलो अपने क्या ने अवनलों का यह वाकि मेरा मारह है जितना ही ज्याएदा ट्रैक्टर को असान ऐसे बनाएंगे उतना ही ज्यादा टैक्नॉलजी में अपने को अच्छा लगेगा मतलब पर ज्यादा बीकिए अपर यहांपर अपना ट्राइक्टर यहां पना फोन चारजर दिया गया है भी और स्टेरिंग के अमाघ screens इनल इसके अनद्र भी राने का stereo चाइर घ्रेंग को जो मेटर बैटरी चार्ज हो रही है प्रॉपर या नहीं और यहां से अपने को गर्म होता है ट्रैक्टर कितना गर्म हो रहा है यह अपने को पता चल जाता है ट्रैक्टर में अंदर बैटरी नहीं चार्ज होती तो यहां पर यह रेड बती जल जाएगी तो यह भी एक यह करेंगे में यहां पर दोस्तों इस विप्ट के लिए गया है लिफ्ट की कवैस्टिक है वह हो आपको पीछे जाकर बताता हूं यहां पर इफ आप पोजीशन में है नॉन में और यहां पर इधर शैलो और एक्षित का जो है नेम बगारह यहां पर सब लिखे होएं तो यहां दोस्तों इधर अपने पास टूल बॉक्स दिया गया है यहां पर देख से तो बड़ा साइड में कहीं भी बीच में अठकता और यह पीटियो का जो है अपने को यहां पे लिवर दिया गया रिवर्स पीटियो का ऑप्षन है दोस्तों इसके अंदर मैं आपको पहले ही बता च तर्ट्रेटर के अंदर पीटी ओता है यहां पर देख से तो काफी अच्छी इस्टांक्शन लगा रखी है सर्विस इस्टेक्शन लगा रखी है यह चीज अच्छी लगी ताकि मन्ना इसके पढ़ ले भी कौन कौन से चीजें कब कब चेंज होती है तो यहां पे नहीं पूर ध्यक्तर लिए गया है रात को गर जाते हैं तो पिछे से खाली ट्रेक्टर रहा पतलग जा रहा है यहां पे हलका साही दंड पकड़ने के थोड़ा जिस्से कि जो मटगाड़ भी है वह स्ट्रॉंग रहते हैं तो आएपने पीछे चलते हैं लिफ्त ट्रंग बात करते हैं सबसे पहले बात करें यहां पर देख सकते हैं 12 वाल्ट का सॉकेट लगा हुए दोस्तों यहां पर ताकि इसको अपने ट्रेली में लाइटिंग वगहरा के लिए यूज कर सके और हुख देख सकते हो थ्री होल अड़ेस्टेबल टाप लिंक है अगर हुख की बात करें तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस दस होल अड़ेस्टेबल हुख है इसकी मतलब बहुत ही डाउन नीचे तक अपने इसकी जो है हुख कर सकते हैं और दोस्तों अपने कि बात करें तो अठारा सो केजी की लिफ्ट कपैस्टी है थ्री पॉइंट लिंकेज के साथ आटोमेटिक डेफ्ट एंडिफ ड्राफ्ट कंट्रॉल के साथ है तो यह जो चीजिए काफी अच्छी हैं ट्रेक्टर के अंदर काफी अच्छे फंक्शन दिये गए हैं और आप देफ्ट कंट्रोल के साथ आती है यह कि कम ज्यादा लगाने के लिए वह अटोमेटिक अडेश्ट करता है जो ट्रेक्टर एसकी जिए लिफ्ट क्वैस्टी तो अभी मेरे हिसाब से इंड़ो फार्म के अंदर बताने कुछ नहीं बताने कुछ नहीं बताता हूं पर सबसे सबसे पहले नहीं मतलब यानि कि बीच में अभी अपने अगर इसके बात करेंगे लंबाई चोड़ाई की तो अभी मैं आपको सबसे पहले अगर इस ट्रेक्टर का वजन दिखाऊं देखो हाथी जैसे ट्रेक्टर लग रहा है काफी वड़ा कि पैंसटों सपाफर का है तो इ सब्सक्राइब कर दोस्तों सब्सक्राइब मतलब मैं पजाबी में अगर आपको बताऊं जैने कि खेट चपने जड़ा है जो 455 mm इसका ग्राउंड कलीरंस है तो अब मतलब बिना टेंशन के निकाल सकते हैं और ट्रीक्टर थो सभी निकलते पर इसको बिना टांटिसके निकाल सकते हैं कुछ इसका जो घरती से ग्राउंड क्लीरंस है वो काफी जादा है और टर्णिग कि बात करूं दोस्तों मैं विद ब्रेक तो 3500 mm और विद ब्रेक 3500 mm के अंदर ये ट्रेक्टर जो है गोम जाता है तो हांची दोस्तों ये था इंडो फारम का ग्लीन कलर का हाथी जैने कि 65 अउसपावर का ट्रेक्टर है जो ड्यूल क्लच के साथ आता है 100% सवदेशी है मेक इ जानिये और मजा कर लोगी तो 3500 mm सबसे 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 आगा गया बाइब का इंडो फारम का अदर कुछ बताने के लाइक रहे गया हो तो भाई आप कमेंट बताएं कि हमने क्या चीजे मिस कर दी और कमेंट आप जरूर करें और ताकि हमें आपसे भी नौलज मिलेगी हम क्या अगली वीडियो में हम आपके लिए वह चीजे लेके आएं तो दोस्तों चैनल को लाइक करें सबस्क्राइब करें और दबा के अंगुठे से उसको सबस्क्राइब कर दें यार और लाइक कर दें और वीडियो के नीचे कमेंट जरूर करें और कमेंट करने के बाद में आप लाइक वाला बटन जरूर दबा दिया करें तो मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों अगली वीडियो हम के सीज़की बताएं ये भी आप हमें वीडियो के नीचे कमेंट में बता सकते हो थेंक्यू धन्यवाद